दोस्तों नमस्कार। आज के हमारे इस video में हम आपको जानकारी देने वाले हैं कि अगर आपके dog को कब्ज हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए। देखिए स्क्रीन पे जो आप dog देख रहे हैं काफ़ी तकलीफ में है, बार बार स्टूल पास करने की कोशिश कर रहा है लेकिन सफल नहीं हो रहा है। अगर ऐसी कंडीशन आप कहीं भी किसी dog की देखें या अपने dog की देखें तो जल्द से जल्द नज़दीकी वेट से संपर्क करके और इलाज करवाएं। वेट क्या करेंगे, एनिमा लगाएंगे, ड्रिप लगाएंगे या जो भी लेजेटिव्स वगैरह है वो देंगे, उससे आराम हो जाएगा। लेकिन अगर वेट की सुविधा उपलब्ध नहीं है उस कंडीशन में जो मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ उस तरीके को आप इस्तेमाल करेंगे तो dog को ठीक कर लेंगे। कई बार क्या होता है, हम देख लेते हैं dog तकलीफ में है लेकिन हमें सही दवा का ज्ञान नहीं होता, इस वजह से हम यूं ही छोड़ देते हैं और वो उस प्राणी के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो जाता है। तो हमें ऐसे छोड़ना नहीं है। देखिए करना क्या है, पहली बात तो यह है कि जिस dog को कॉन्स्टिपेशन हुआ है, कब्ज की शिकायत हुई है, उसे हमें खूब पानी पिलाना है। जितना पानी वो पी सके उतना पानी पिलाना है। पीने के बाद भी उसे ड्रॉपर की मदद से हल्का गर्म पानी, गुनगुना, जो आराम से पिया जा सके, ऐसा पानी ड्रॉपर की मदद से भी हम उसे पिलाएंगे लगातार, यानी कि खूब पानी पिलाएंगे। उसके बाद हमें अगर वो खाता है तो पंपकिन खिलाना है। पंपकिन जो आप फोटो में देख रहे हैं, पंपकिन यानी कद्दू, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप बीज सहित, यानी कि 200 ग्राम, जो आप स्क्रीन पे dog देख रहे हैं, इसको कम से कम हम 200 gram pumpkin at a time खिला सकते हैं। और अगर छोटा है तो उसे कम खिला दें, बड़ा है तो ज़्यादा खिला दें। तो 200 ग्राम पंपकिन को क्या करना है, हमें लाइट बॉइल्ड करना है, यानी स्टीम बॉइल्ड जिसे बोलते हैं वो करना है। तो हल्के से बॉइल्ड हो जाएंगे, उबाल लिए जाएंगे, तो उसके बाद वो सॉफ्ट हो जाएगा। और उस कंडीशन में उसे हल्का गर्म, ऐसा नहीं ज़्यादा, हल्के गर्म को ही हम अपने डॉगी को खिला देंगे। अगर वो एक्टिव है, मतलब ज़्यादा कंडीशन ख़राब नहीं हुई है, तो वो एक्टिव रहेगा, तो हम ये नुस्खा आजमाइश करेंगे तो उससे वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर एक्टिव नहीं है, उस कंडीशन में अगर ज़्यादा है तो हमें वेट की सलाह लेनी है। तो पंपकिन 200 ग्राम खिलाना है और खिलाने के बाद हमें उसे घुमाना है, यानी एक्सरसाइज की नहीं कह रहा, लेकिन आप थोड़ा सा तेज़ तेज़ उसे घुमाएं। अगर आपने पानी पिला दिया, पंपकिन खिला दिया, फिर थोड़ा सा तेज़ तेज़ आप अगर उसे घुमाएंगे तो वो इजीली स्टूल पास कर देगा।